अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? यकीनन अच्छे होंगे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एनिमल्स के अंदर न्यूट्रिशन को, और एनिमल्स के अंदर न्यूट्रिशन के कौन कौन से मेथड्स हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे। इसमें लार्ज एनिमल्स के अंदर बॉडी के अंदर चूँकि बहुत सारे सेल्स होते हैं, मल्टी सेलर एनिमल्स में ट्रिलियन के हिसाब से सेल्स होंगे, लाइक ह्यूमन बीइंग की बात कर लीजिए। बहरहाल उसे सिंपल एनिमल भी होते हैं, उन एनिमल्स के अंदर भी न्यूट्रिशन के जो है डिफरेंट वेज हैं। तो हर सेल जो होगा मल्टी सेलर ऑर्गेनिज्म के अंदर इसको नीड होगी नरिशमेंट की, जबकि जो हर सेल है वो अपनी पोजीशन भी नहीं छोड़ सकता बॉडी के अंदर, और ना ही वो ट्रैवल करके फूड का जो सोर्स है वहाँ तक जा सकता है। इट मीन्स फूड जो है वो डिलीवर होनी चाहिए, हर सेल तक फूड जानी चाहिए। तो इस तरीके के लिए यानी इस पर्पस के लिए जो है एनिमल्स में डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो मौजूद होता है, जो बॉडी के अंदर प्रोवाइड करेगा बॉडी को with water, electrolytes and other nutrients. Digestive system specialized है टू इंजेस्ट दी फूड. सबसे पहले फूड को इंजेस्ट करना, बॉडी के अंदर लेके आना। Propel it through the digestive tract, फिर उसको धकेलना डाइजेस्टिव ट्रैक यानी खुराक की नाली के अंदर जो है इसको धकेलते जाना, आगे की तरफ हरकत करवाते जाना। डाइजेस्ट दी फूड, फिर फूड को डाइजेस्ट करना and absorb water, electrolytes and other nutrients from the lumen of the digestive tract. अगला काम क्या है? वाटर को एब्जॉर्ब करना, इलेक्ट्रोलाइट्स और दूसरे जितने भी यूज़फुल न्यूट्रिएंट्स हैं उनको एब्जॉर्ब करना। और कहाँ से एब्जॉर्ब करना है? डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर वाली जो खाली जगह है जहाँ ये मूव कर रहे हैं। अनडाइजेस्टेड जो मैटर होगा वो फूड का जो लेफ्ट ओवर होगा वो डाइजेस्टिव ट्रैक में से बाहर की तरफ निकाल दिया जाता है, यानी इसको इजेशन जो है ना वो कहेंगे। एनिमल्स के अंदर वैरायटी ऑफ न्यूट्रिशन है as compare to the plants. अगर हम न्यूट्रिशन के हवाले से एनिमल्स को लें तो इसमें क्लासिफिकेशन जो है ना वो है एनिमल्स में। आ, सबसे पहली क्लास एनिमल्स की डेट्राइटिवोर्स आती है। डेट्राइटिवोर्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जो डेट्राइटस पे फीड करते हैं। व्हाट इज़ डेट्राइटस, यानी डेट्राइटस है क्या है, इसको आप ले सकते हैं कि ये ये एनिमल्स जो डेट्राइटिवोर्स होते हैं, ये गंदखोर होते हैं। यानी बचा खुचा गला सड़ा जो मादा है, ऑर्गेनिक जो डेब्रिस है, यानी ऑर्गेनिक लेफ़्ट ओवर है, ऑर्गेनिक मैटर की डीकम्पोजिशन से प्लांट्स और एनिमल की बॉडी के डीकम्पोज होने से जो ऑर्गेनिक डेब्रिस बनता है उसको डेट्राइटिस कहते हैं। और इस पे फ़ीड करने वाले जो एनिमल्स होंगे उन्हें डेट्राइटिवोर्स कहेंगे। इसमें हमारे पास जो एग्जांपल है वो अर्थवॉर्म की है। ये डेट्राइटस फीडर है। ये फ्रेगमेंट्स को यानी टुकड़ों को इंजेस्ट करता है जो डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर और स्पेशली जो प्लांट्स का यानी वेजिटेशन जो है वो सॉइल की सरफेस के ऊपर मौजूद हो या ये मट्टी के अंदर जब मूव कर रहा होता है, बरोइंग जो इसकी एक्टिविटी हो रही होती है, मट्टी को खोद कर आगे ये जब मूव कर रहा होता है उस दौरान भी जो भी फ्रेगमेंट्स जो हैं वो होंगे डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर के या पत्तों के छोटे छोटे जो टुकड़े होंगे उनको इसने क्या करना है, डाइजेस्ट इंजेस्ट करना है और इसके बाद डाइजेस्ट करना है। तो डेट्राइटिवोर्स कौन से वाले एनिमल्स हैं? डेट्राइटस फीडर्स होंगे, डेट्राइटस पे फीड करने वाले होंगे। और डेट्राइटस जो है वो क्या है? ऑर्गेनिक डेब्रिस है जो कि प्लांट्स और एनिमल्स की डिकम्पोजिशन से बनता है। ये तो थे डेट्राइटिवोर्स। अगली क्लास हमारे पास आ जाती है एनिमल्स में से हर्बीवोर्स की। हर्बीवोर्स सब्ज़ी खोर होंगे, ऐसे एनिमल्स जो कि प्लांट्स के ऊपर फीड करते हैं उन्हें हर्बीवोर्स कहते हैं। टिपिकल जितने भी हर्बीवोर्स होते हैं उनमें एग्जांपल अगर हम लें तो इंसेक्ट्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं और मैमल्स हैं। Two important groups of the herbivores mammal, यानी मैमल जितने भी हर्बीवोर्स होंगे, यानी हर्बीवोर्स तो जो है वो ब्रॉड कैटेगरी आ गई ना, यानी इसमें इंसेक्ट भी हैं, रेप्टाइल भी हैं, बर्ड भी हैं और मैमल भी हैं। अब मैमल में से दो ग्रुप आगे हर्बीवोर्स से बनते हैं, एक को रोडेंट्स कहते हैं और एक जो है अंगुलेट्स कहलाते हैं। रोडेंट्स कुतर कर खाने वाले जानवर होते हैं, चूहा, गिलहरी, खरगोश वगैरह। और अंगुलेट्स जो हैं ये सुम वाले जो है ना वो जानवर होते हैं, जैसे भेड़ बकरी वगैरह। The latter are hoofed grazing animals, इसमें जो दूसरी कैटेगरी है यानी अंगुलेट्स जो हैं ये हूफ्ड और ग्रेजिंग एनिमल्स हैं, चरने वाले और सुम वाले जो है ना ये खुर वाले जानवर भी इसे आप कह सकते हैं, such as horses, cattle and sheep. मवेशी जितने भी हैं ना ये हर्बीवोर्स होते हैं। इन हर्बीवोरस मैमल्स दी प्रीमोलर्स, अब इनकी टीथिंग की बात करेंगे कि इनकी टीथ का स्ट्रक्चर कैसा होता है। हर्बीवोरस मैमल्स में जो प्रीमोलर्स होंगे एंड मोलर्स, ये दोनों की लार्ज ग्राइंडिंग जो है वो सरफेस होगी जो भी प्लांट्स हैं उनको ग्राइंड करने के लिए। There is a large gap between the incisors and the premolars. Premolars के अंदर और इंसाइसर्स जो हैं इनके दरमियान में काफ़ी गैप होता है। जनरली इनके अंदर कैनन्स जो है ना मिसिंग होंगे। अगर in grazing and browsing herbivores जो चरते हैं और जो जुगाली करते हैं उनकी वो इसके अंदर कैटेगरी इसमें जो है ना वो आती है। और इसमें डियर और शीप और एग्जांपल्स आ जाती हैं। इनमें नो अपर इंसेसर जो हैं, ऊपर वाले जो इंसेसर नोकीले दांत कोनों वाले, वो इनके अंदर जनरली एबसेंट होंगे। ये थे हर्बीवोर्स। अब बात करेंगे हम कार्निवोर्स की। कार्निवोर्स ऐसे एनिमल्स होंगे जो फीड करेंगे on other animals. They have large canine teeth. Canine teeth इनके अंदर जो है ना बड़े होंगे, सामने वाले दांत जो होंगे वो इनके बड़े और स्ट्रॉन्ग होंगे for catching and tearing the prey, ताकि ये अपने शिकार को पकड़ सकें और उसको जो है वो टुकड़ों में काट सकें। Incisor, premolars and molars all are adapted for cutting the flesh, cracking the bones. तो ये सारे जो है ना, यानी इनके अंदर जितने भी ये कैटेगरीज हैं, स्पेशली जो है अगर कैनन की बात करें तो कैनन जो है वो मॉडिफाइड हैं, बड़े हैं। इंसाइसर, प्रीमोलर, मोलर सब के सब जो है एडेप्टेड हैं किसके लिए, ताकि जो है ये गोश्त को काट सकें, कटिंग फ्लैश गोश्त को काटें, क्रैकिंग बोन्स हड्डियों को जो है वो तोड़ सकें जब इन्होंने खाना है गोश्त को, and reducing the chunks to size suitable for swallowing, और रिड्यूस कर सकें, छोटा कर सकें, और चंक्स या टुकड़ों को जो है वो कहते हैं, नवालों को कह सकते हैं आप। तो ये नवाले जो है उनको छोटा इतने साइज़ का जो है वो कर सकें जो उसके सूटेबल हो स्वेलोइंग, निकलने के लिए जो है वो सूटेबल नहीं, इतने इतने छोटे जो है नवालों के अंदर गोश्त को कन्वर्ट करने के लिए ये दांत इनके सारे के सारे मॉडिफाइड होंगे। इसमें एग्जांपल्स आ जाती है हमारे पास, कैट्स हैं, डॉग्स हैं, lions and tigers are common example of carnivores. Predator is an animal. अब चूँकि कार्निवोर्स जो हैं ये प्रीडेटर होते हैं, तो प्रीडेटर कौन से होंगे ऑर्गेनिज्म, कोई भी एक एनिमल होगा which capture and readily kills the live animal for its food. अपनी फूड के लिए ये आ, किसी भी जो ज़िंदा जो है जो जानवर है उसको पकड़ेगा और उसको किल करके अपनी फूड के तौर पर यूज़ करेगा। इन्हें क्या बोलते हैं, प्रीडेटर बोलते हैं। और जो एनिमल यहाँ पे खाया जा रहा होता है उसको क्या बोलेंगे, प्रे बोलेंगे। The predator prey जो इंटरेक्शन होगा वो हेल्प करेगा in in maintaining the ecosystem stable, यानी मेंटेन करने के लिए, स्टेबल रखने के लिए इकोसिस्टम को ये प्रीडेटर प्रे रिलेशनशिप होता है। कोई भी एक ऐसी स्पीशीज़ किसी एरिया के अंदर अगर नेचुरल प्रीडेटर के बगैर होगी तो वो डिज़ास्ट्रस रिज़ल्ट होंगे, इसके ख़तरनाक नतीजे होंगे।
इसमें आपको मैं एग्जांपल एक बताती चलूँ। ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक दफ़ा जो है इसी तरह से जो है ये ख़रगोशों की आबादी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और नेचुरल प्रीडेटर वहाँ पे नहीं था, तो इनकी इतनी ज़्यादा तादाद जो है ना वो बढ़ी कि उन्होंने पूरे पूरे खेत जो हैं वो तबाह कर दिए। तो जब तक एक नेचुरल सिस्टम के अंदर प्रीडेटर प्रे जो है वो इंटरेक्शन नहीं होगा तब तक जो है ये सूटेबल नहीं होगा किसी भी इकोसिस्टम के सर्वाइवल के हवाले से। Introduction of the rabbits into Australia without the predator multiplied to enormous number and proved a menace to the farmers. और ये बड़ा जो है वो तबाह कुन जो है ना वो चीज़ थी उस दौर में कि ये फार्मर्स को बड़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा था इन रैबिट्स को फिर कंट्रोल करने के लिए। आप जानते हैं रैबिट्स जो हैं ये अपने बना लेते हैं, ज़मीन के नीचे जो है बिल बनाते हैं, उन्हीं के अंदर जो है आगे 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 जो है ना ये खोदते जाएंगे बिल और वहाँ पे मूव करते जाएंगे और इनका जो है गेस्टेशन पीरियड भी छोटा होता है, इस वजह से ये तकरीबन इक्कीस दिन के अंदर जो है इनकी अगली जनरेशन जो है वो तैयार हो जाती है। अगली कैटेगरी आ जाती है हमारे पास ओमनीवोर्स की। इन्हें हमाखोर कहते हैं या ऐसे एनिमल्स जो है जो हर चीज़ जो है वो खाते हैं, प्लांट्स को भी खाते हैं, एनिमल्स को भी खाते हैं। These are the animals which eat both plant and animal food. Example of the omnivores are crows, rats, red fox. अच्छा जी, रैट्स जो हैं चूहे आगे, रेड फॉक्स जो है ये फॉक्स की एक टाइप है, ये इकट्ठा वर्ड नहीं है, अक्सर बच्चे इसको इकट्ठा पढ़ते हैं, रैट्स रेड फॉक्स नहीं है ये, ये बल्कि ये क्रोज़ हैं, कौवे, रैट्स चूहे, रेड फॉक्स, इस तरह बियर्स जो हैं रीछ, पिग्स जो हैं सुअर और मैन इसमें एग्जांपल है ओमनीवोर्स की। They have the teeth structurally and functionally intermediate between the extremes of specialization attained by the teeth of herbivores and carnivore. यानी कार्निवोर्स के लिए जो मॉडिफाइड टीथ थे वो इनके अंदर भी हैं और जिस तरह के मॉडिफाइड टीथ हर्बीवोर्स को रिक्वायर्ड थे वो भी इनके, इन दोनों एक्सट्रीम से दरमियान की कंडीशन होती है इनकी टीथ की, यानी दोनों तरह की टीथ इनमें मौजूद होते हैं। अगली कैटेगरी आ जाती है हमारे पास फ़िल्टर फीडर्स की और ये इक्वेटिक एनिमल्स होते हैं जो फ़िल्टर करेंगे वाटर को और वाटर के अंदर से जो फूड पार्टिकल्स होंगे उनको एक्सट्रैक्ट करके डाइजेस्ट करेंगे। इसमें हमारे पास जो मोस्ट कॉमन एग्जांपल है वो मसल की है, सिप्पी की, यानी एग्जांपल हम यहाँ पे लेंगे। A common mussel possess two large gills, इसमें दो जो हैं बड़े गिल्स होंगे और वो कवर्ड होते हैं विद सीलिया। यहाँ पे आपको जो ये नज़र आ रहे हैं कि इनके अंदर जो ये गिल्स होंगे सीलिया से जो है वो कवर्ड होंगे और सीलिया की जो मूवमेंट होती है वो एक वाटर करंट को काज करती है कि वो एंटर हो एनिमल्स की बॉडी के अंदर थ्रू आ इनहेलेंट साइफन। एक सुराख है साइफन जिसे जो है वो कहते हैं इनहेलेंट साइफन, जहाँ से पानी जो है बॉडी के अंदर आ रहा है, और एक एक्सहेलेंट साइफन होता है जिससे वाटर जो है बाहर जा रहा है। ये एरो के निशानात जो है ना वो आपको ज़ाहिर कर रहे हैं। इनहेलेंट साइफन जो है जिससे वाटर बॉडी के अंदर एंटर हो रहा है, एक्सहेलेंट साइफन जहाँ से वाटर जो है वो लीव कर रहा है, और इस दौरान जब ये वाटर एंटर होता है तो ये जो सीलिया होंगे इनकी हेल्प से ये वाटर करंट जो है ये भेजा जाता है माउथ के अंदर, जहाँ से सीलिया की हेल्प से इसमें जितने भी जो है फूड पार्टिकल्स होंगे, जैसे कि माइक्रोस्कोपिक एल्जी है या कोई छोटे प्रोटोजोन हैं, उनको यहाँ से क्या कर लिया जाता है, फ़िल्टर कर लिया जाता है। सेक्रेटरी जो सेल्स होंगे, जो सेक्रीशन करने वाले सेल हैं, ये स्कैटर्ड होते हैं, फैले हुए होते हैं सीलिया के दरमियान, और ये स्टिकी म्यूकस बनाते हैं, चिपकने वाला मादा बनाते हैं, which entangles the food particle, जिसके साथ फूड पार्टिकल जो है वो इंटेंगल हो जाएंगे, उसमें अटक जाएंगे, और जो ट्रैप्ड फूड पार्टिकल्स हैं उनको फिर स्वेप्ट कर दिया जाएगा towards the mouth by the ciliary movement. Certain types of whales are also filter feeders, यानी मसल्स भी इसमें एग्जांपल आ गई, यानी सिपियों के अंदर भी ऐसा ही तरीक़ाकार है, फ़िल्टर फीडिंग का मैकेनिज़्म है। और इसके अलावा जो वेल्स होती हैं इनकी कुछ जो इकसाम हैं वो भी फ़िल्टर फीडर्स होती हैं। अगली कैटेगरी है हमारे पास फ्लूइड फीडर्स की। फ्लूइड फीडर्स जो हैं नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि ये लिक्विड की फॉर्म में अपनी फूड को ऑब्टेन करेंगे। When the food is ingested in liquid form and animals are classed as fluid feeders. इसमें मोस्ट कॉमन एग्जांपल हमारे पास जो है वो एफिड्स यानी तेला जो है, जैसे आपने तेले की बहुत सारी अक़साम सुनी होंगी, सब्ज़ तेला होता है, सफ़ेद तेला होता है और, और भी बहुत सारे अक़साम हैं। एफिड्स इसके एग्जांपल हैं कि ये प्लांट से सक करते हैं लिक्विड की फॉर्म में अपनी फूड, और इसी तरह मस्कीटोज़ जो हैं, मच्छर जो हैं, ये हमारे पास एग्जांपल है फ्लूइड फीडर्स की। Aphid suck the phloem juices out of the green stems by inserting their delicate stylets. अब इनके माउथ का अगला जो हिस्सा होता है एफिड का वो मॉडिफाइड होता है और जो है वो कह लीजिए इंजेक्शन की तरह का जो है वो बना होता है, जिसको ये इंसर्ट करते हैं या आप कह लीजिए जो है इंसर्ट कर देंगे, मीन मतलब अंदर तक जो है ना वो घुसा देंगे फ्लोएम जो है होंगे टिश्यूज़ उनके अंदर तक, और वहाँ से फिर ये सक करेंगे फ्लोएम जूसेस को। The female mosquito is also fluid feeder because it sucks the blood from the skin capillaries. Skin में जो ब्लड कैपिलरीज होती हैं उनके अंदर ये, उनके अंदर तक जो है ये पिर्स करेंगे अपने जो है ट्यूबुलर माउथ पार्ट्स को, और वहाँ से ये सक करेंगे ब्लड को। ये फीमेल मस्कीटो की एग्जांपल जो है ये भी फ्लूइड फीडर के अंदर आती हैं। तो फ्लूइड फीडर कौन से वाले एनिमल्स हैं? ऐसे एनिमल्स जो कि अपनी फूड को इंजेस्ट करते हैं in the form of liquid. तो एग्जांपल आ गई एफिड एंड मस्कीटो। अगली कैटेगरी है हमारे पास मैक्रोफेगस फीडर्स की। मैक्रोफेगस फीडर्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जो फूड को लार्ज पीसेस की फॉर्म में लेते हैं या इनटेक करते हैं। इसमें एग्जांपल आ जाती हैं टेंटिकुलर फीडिंग की, यानी टेंटिकल की हेल्प से जो भी फूड जब ली जाती है, जैसे हाइड्रा के अंदर है। Feeding, scraping and seizing prey are the common methods of macrophagous feeders. Feeding the scraping यानी स्क्रैप जो हैं, टुकड़े जो हैं, उनकी सूरत, टुकड़ों की सूरत में फूड को इंजेस्ट करना, एंड सीजिंग दी प्रे और अपने शिकार का जो है दम घोंट के मारना, फिर उनको इनगल्फ कर लेना, ये कॉमन मेथड्स हमारे पास मैक्रोफेगस फीडिंग के। Feeding in hydra is the example of tentacular feeding और scraping type of feeding occur in the garden snail. Helix scientific name है गार्डन स्नेल का। तो इसमें स्क्रैपिंग टाइप ऑफ फीडिंग जो है ये भी uh, आएगा, मतलब इसने क्या करना है, फूड स्क्रैप्स जो है उनको लेना है। It feeds by using the rasping organ. Rasping organ जो है ये टंग लाइक जो है स्ट्रक्चर होती है, रेड्यूला, उसके हेल्प से इन्होंने अपनी फूड को इनटेक करना है। Leaves are held by the lips of the snail. तो लीफ को जो है वो हेल्ड किया जाता है, उसको पकड़ा जाता है या काबू किया जाता है लिप्स की हेल्प से, और रेड्यूला जो कि टंग लाइक स्ट्रक्चर है उसको आगे पीछे जो है घुमाया जाता है लीफ के ऊपर, जिसकी वजह से जो है वो क्या होता है, जो टीथ हैं वो यहाँ पे स्क्रैपिंग जो है ना वो कर रहे होते हैं, स्क्रैप करके फूड को जो है वो माउथ के अंदर ले जाएंगे। In this way tiny fragments of leaves are obtained which are gradually pushed backward towards the pharynx. तो ये इनको फिर आगे हलक में भेज दिया जाता है। Seizing and swallowing type of macrophagous feeding is found in spotted dog fish. Spotted dog fish ने क्या करना है, अपने शिकार का दम घोंट के बजाय उसे मारना है, फिर उसको निगल लेना है।
उसके बाद आ जाती है हमारे पास पैरासिटिक न्यूट्रिशन। पैरासाइट जो है वो कोई भी एक ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है जो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर रहेगा, विद इन अनदर ऑर्गेनिज्म और अपॉन अदर ऑर्गेनिज्म। तो जो ये दूसरा ऑर्गेनिज्म होगा उसे होस्ट कहते हैं और ये यहाँ से अपनी फूड को ऑब्टेन करते हैं। पैरासाइट जो कि होस्ट के ऊपर रहता है उसे एक्टोपैरासाइट कहते हैं और जो विद इन दी होस्ट जो है वो रहेगा उसको एंडोपैरासाइट कहेंगे। If an organism lives parasitically at all time, it is said to be an obligate parasite कि वो लाज़मी मलजूम तौर पर जो है वो पैरासाइट है। और फैकल्टेटिव पैरासाइट ऐसे होते हैं जो कि इंडिपेंडेंटली भी रह सकते हैं और होस्ट के ऊपर भी रह सकते हैं। अच्छा जी, इसमें आगे एग्जांपल आ जाती है एक्टोपैरासाइट की एग्जांपल। इसमें फ्लीज और लाइसिस जो हैं, जुएँ हैं, चिचड़ वगैरह, ये स्किन के ऊपर रहते हैं। Live in the fur of the feathers of the mammals and birds and suck blood from their skin. Ticks and mites are common ectoparasite in non human mammals. तो नॉन ह्यूमन मैमल्स इसमें जो है वो गाय भैंस वगैरह आ सकती हैं। इंसानों के अलावा बाकी जितने भी जो है होते हैं मैमल्स होते हैं, उनके ऊपर जो है उनके जो जुएँ होती हैं या उनके ऊपर जो है ये खटमल वगैरह जो लगते हैं वो सारे एक्टोपैरासाइट हैं। In plants aphid is a parasite that sucks the food from leaves और स्टेम। वैसे तो एफिड जो है ये फ्लूइड फीडर है, लेकिन चूँकि ये लिविंग ऑर्गेनिज्म से सक कर रहा है फूड को, इसलिए ये पैरासाइट है। Leech is another common example of ectoparasite attacking both aquatic and terrestrial animal. तो जोंक जो जिसे जो है ना उर्फ़ आम में कहते हैं, ये भी एक्टोपैरासाइट है। ये एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल दोनों तरह की जो होंगे एनिमल्स उनको अटैक करेगी और उनसे ब्लड को सक करेगी। पुराने वक्तों में ये कहा जाता था कि ये लीच जो है ये क्या करती है, ब्लड को जो है वो सक करती है और जो गंदा खून है ना जहाँ पे फिंसी फोड़े वगैरह हैं तो वहाँ से, लेकिन बहरहाल इसके लिए सिंपली ब्लड को जो है वो सक करना जो है इसका मकसद होता है, ये नहीं कि वो अच्छा खून है या गंदा खून है। Endoparasites also occur in both aquatic and terrestrial animals. Uh, these parasites are most commonly found in the intestine of vertebrate host. Intestine में होंगे यानी इनकी एनिमल्स की जो आंतें हैं उनके अंदर पाए जाते हैं, इंक्लूडिंग मैन। इसमें जो होस्ट है वो मैन भी है, where they absorb host digested food, और इंटेस्टाइन के अंदर से ये जो डाइजेस्टेड फूड होती है उसको क्या करते हैं, एब्जॉर्ब जो है वो करते रहते हैं। एंटामीबा हिस्टोलिटिका एक एग्जांपल है हमारे पास, अमीबा की एक टाइप है जो कि अमीबिक डायसेंट्री को काज करती है। इसी तरह टैप वर्म जो है एक जो है एग्जांपल है हमारे पास, ये भी एंडोपैरासाइट है। और इसी तरह राउंड वर्म्स जो है गोल जो कीड़े होते हैं, ये तमाम जो है वो क्या है एंडोपैरासाइट है। और ये इंटेस्टाइन के अंदर, ह्यूमन इंटेस्टाइन के अंदर जनरली जो है पाए जाते हैं। In certain cases the host may be weakened by the presence of parasite और its metabolism may be upset by the excretory product of parasite. तो ये तो एक कॉमन आपकी जो है ऑब्जर्वेशन रही होगी कि जिन बच्चों के जो है ना वो कहते हैं पेट में कीड़े हैं तो अक्सर औकात वो क्या होते हैं, वीक हो जाते हैं, कमज़ोर हो रहे होते हैं। और क्यों हो रहे होते हैं? एक तो वो फूड को जो है ना वो ले रहे होते हैं, एब्जॉर्ब जो होनी है फूड वो एब्जॉर्ब उसमें से काफ़ी हिस्सा जो है ये एंडोपैरासाइट एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और उसकी दूसरी वजह ये भी हो सकती है कि जो पैरासाइट हैं इनसे जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट निकलती हैं ये मेटाबॉलिज्म को अपसेट कर देते हैं, जिसकी वजह से फूड का जो इनटेक हो रहा है वो भी इतना ज़्यादा जो है अवेलेबल नहीं होता बॉडी को, जिसकी वजह से बॉडी वीक होती जाती है। आज के लिए हाँ, इतना काफ़ी है। तो इसको याद करिए, पढ़िए, समझिए। कहीं पे कोई इशू है तो उसको जो है वो डिस्कस कर सकते हैं आप। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।